Hello everyone, very warm welcome to Unacademy, that is India's largest online education portal. आप सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। I am Praveen Mishra और हम चल रहे हैं हमारे आज के hot topic of the day. और वो आप टॉपिक है ना जो आप देख पा रहे हैं आपकी स्क्रीन पर, ये जो आप देख रहे हैं ये भले ही कार्टून या इनको आज डेट में हम पॉलीटून का नाम दे देते हैं, लेकिन एक बहुत रियलिटी है ये आज की डेट में। हमारा भारत या Bharat two point O, that is the developing India, जो कि अब डेवलप्ड इंडिया बहुत जल्दी एक डिकेड या maximum one and half decade के अंदर हम देखेंगे कि इंडिया डेवलपिंग से डेवलप्ड स्टेट में कैसे पहुंच रहा है, कैसे बहुत जल्दी फाइव ट्रिलियन डॉलर इकोनॉमी हम बनने वाले हैं और किस तरीके से हमारे जो फार्मर्स की इनकम है वो भी हम डबल करने वाले हैं, बस कोई हादसा बीच में ना घट जाए। ओके, सो इसी चीजों को ध्यान में रखते हुए हमने देखा है कि हमारे जो पड़ोसी हैं ईस्ट और वेस्ट बॉर्डर्स पर, ठीक है, अपने नापाक इरादों के साथ पूरी कोशिश करते रहते हैं कि किस तरीके से भारत यानी कि इंडिया या India that is Bharat according to article one of the Indian constitution, that is the union of states जो हमारा बना हुआ है, किस तरीके से इस यूनियन को तोड़े। हमने अपने पिछले सेशंस में इसको डिस्कस भी किया है और किस तरीके से जो है हमारा जो ग्रोथ एंड डेवलपमेंट है इस पर भी लगाम लगाए। लेकिन पॉइंट is, हमारी जो ग्रोथ एंड डेवलपमेंट का जो घोड़ा है ना वो इतनी तेज दौड़ चुका है कि अब इस पे किसी भी लगाम, किसी भी जो है बोलते हैं ना ऑड्स या किसी भी रोड ब्लॉक्स पर ये रुकने वाला नहीं है। So this is what what we are watching. और न्यूज भी जो है ना ये बड़ी इंटरेस्टिंग सी न्यूज है, अल जजीरा में छपे हुए एक आर्टिकल के बारे में। देखिए, हिंदुस्तान टाइम्स में छपता तो शायद बायस्ड हो सकता था, टाइम्स ऑफ इंडिया में छपता, हिंदू में छपता, इंडियन एक्सप्रेस में छपता, आज तक, एन डी टी वी, फलाना फलाना जितने डोमेस्टिक हमारे जो भी न्यूज चैनल्स या पेपर्स हैं, अगर उन्होंने दिखाया होता ना तो ये न्यूज बायस्ड हो सकती थी शायद। लेकिन ये न्यूज इंडियन न्यूज़पेपर या चैनल्स ने नहीं दी है, ये एक इंटरनेशनल कंपनी है जिसका नाम है अल जजीरा। ये उसका छापा हुआ आर्टिकल है और आर्टिकल का आप जो पहला पॉइंट देख रहे हैं, frightened China fears Indian adventures in Indian Ocean, O M G, dear Xi Jinping. See, आप जो अभी कर रहे हैं china के अंदर, दुनिया जानती है कि किस तरीके से आप उइघुर उइघुर मुस्लिम्स का जेनोसाइड मचाए हुए हैं, किस तरीके से आप इंटरनेशनल टेररिज्म को पाकिस्तान के साथ मिलकर प्रमोट भी कर रहे हैं और किस तरीके से स्ट्रिंग ऑफ पर्ल्स के नाम पर आप indian ocean रीजन के अंदर अपने मिस एडवेंचर्स दिखा रहे हैं, starting from the South China Sea, Vietnam to Malacca Strait to Sri Lanka to Pakistan to Gulf of Oman to Gulf of Aden and to the Cape of Good Hope. Okay, you are right now establishing your so-called commercial ports in all of these locations. But we know it very well, these commercial ports, they do have also witnessed the floating of the Chinese naval ships, specifically when you talk about the regions of Taiwan. Okay, and apart from that, the whole of the South China Sea. देखो, तुम्हारे नाम पर है अगर, तो इसका मतलब ये नहीं हो गया तुम्हारे अब्बा का कि china साउथ चाइना सी, ऐसे तो पूरा indian ocean हमारा है भाई, ठीक है। अगर आपके नाम पे एक इत्तू सी साउथ चाइना सी है तो हमारे नाम पे तो पूरा हिंद महासागर है, तो इसका मतलब क्या है, हम उस पर क्लेम करना शुरू कर दें।
Well, मतलब कुछ ऐसा ही है, हम उसी पर थोड़ा सा क्लेम अपना लेकर चल रहे हैं, जिसकी वजह से china का थोड़ा सा ना माहौल खराब हो गया। माहौल कैसे खराब हो गया, आप अपनी स्क्रीन पर देख पा रहे हैं एक पॉइंट यहां पर, that is China fears sparks Indian race for cobalt in contested ocean waters, Indian Ocean waters, right? So India has sought rights to explore an underwater cobalt-rich mountain, but Sri Lanka also has eyes on the region. So the point is, with regard to the I R, this is a very interesting fact that we are going to discuss. So please listen to me very carefully. It's interesting, it's sarcastic, it's, it's as well as very, very important for your upcoming prelims as well as mains examination. Okay, obviously U P S C C S E की बात कर रहे हैं. Okay, so uh, talking about चल क्या रहा है, cobalt करके एक एलिमेंट है, एक मटेरियल है, जिसकी मदद से china, या एक china ही नहीं, जिसकी मदद से जो हमारी इलेक्ट्रिक बैटरीज हैं हम उनको बनाते हैं। ओके, लिथियम और cobalt, ये दो बहुत इंपॉर्टेंट एलिमेंट्स हैं किसी भी इलेक्ट्रिक बैटरी को बनाने के लिए, या वो इलेक्ट्रिक बैटरी जिसका इस्तेमाल हम इलेक्ट्रिक व्हीकल्स के अंदर कर रहे हैं, राइट। सो ये कहां मिल रहा है सबसे ज्यादा? ठीक है, Democratic Republic of Congo is a name where we can see most of the production is happening. Okay, but apart from that, there are a few other locations as well where we can extract cobalt, that is a natural element, okay, from uh, the different different locations of the earth. और उसमें एक लोकेशन आता है हमारा एक माउंटेन जो कि South China Sea, oh I'm really sorry, Indian Ocean के अंदर मौजूद है, श्रीलंका से कुछ आठ सौ चालीस माइल्स की तरफ और हमारे यहां से कुछ तेरह सौ पचास माइल्स की तरफ। ओके, अगर हम थोड़ा सा और साउथ जाएंगे towards Maldives, okay, towards bit of Maldives, okay, तो डायगोनली हमारे लोकेशन पर पड़ता है क्या, South China Sea, oh I am sorry once again, South China Sea नहीं बोलना है, दिमाग में वही बैठा हुआ है फिलहाल, okay, so really sorry about that, Indian Ocean, okay, so Indian Ocean में कौन मौजूद है, हमारा एक माउंटेन जहां पर बहुत ही हाई क्वांटिटी में अवेलेबल है वहां के सी बेड में cobalt. और इसके लिए इंडिया ने अप्लाई किया है कि देखिए ऐसा है, हमें भी इसमें से जो है आना है और cobalt निकालना है। और ये बातें सुन के शी जिनपिंग भाई साहब जो है ना वो थोड़े से परेशान हो गए, क्योंकि अभी तक है ना china का साठ परसेंट या उससे भी ज्यादा, listen to it very carefully once again, sixty percent से भी ज्यादा china का मार्केट कैप्चर है when it comes to the construction of cobalt, uh, sorry, when it comes to the construction of the electric batteries, that is with the help of the lithium and cobalt. So what's the further point? As we can see, India is scrambling to secure rights to explore a cobalt-rich underwater mountain in the middle of the Indian Ocean, but its bid has come up against competing claims at times when Sri Lanka too is looking to mine the region for precious material. Okay, Sri Lanka भी उस पर जो है क्लेम कर रहा है, हम भी क्लेम कर रहे हैं, और china वहां बैठा ही हुआ है पहले से। Further, the urgency behind India's application comes from the fears over China's presence in the Indian Ocean.
हमें china को भी यहां से भगाना है। At a time when the world's second largest economy, it's China obviously, followed by it's, uh, it's China, okay, the first one is America, okay, already dominates the global cobalt supply chain, and Indian officials and analysts, they told this to Al Jazeera. तो ध्यान रखना, ये अल जजीरा का दिया हुआ जो है आर्टिकल है, हमारा डोमेस्टिक छापा हुआ नहीं है। तो पूरी तरीके से नॉन बायस्ड है, पूरी तरीके से जो है ये एक इंपार्शियलिटी यहां पर बिल्कुल भी नहीं है, ट्रांसपेरेंसी बरकरार है। So as what we can see here from the facts of U P S C, okay, क्या क्या फैक्ट्स हैं हमारे पास। सो, जनवरी के अंदर हमने जमाइका बेस्ड एक कंपनी, इसका नाम है International Seabed Authority. It's an international convention, okay, that is known as the International Seabed Authority, S I S A in short, seeking for the approval of cobalt rich island का नाम क्या है, Afanasy Nikitin Seamount. Okay, so it's a kind of a seamount, यानी कि सी के अंदर मौजूद एक माउंटेन है। Okay, तो आपने अपनी ज्योग्राफी में पढ़ा होगा सी माउंट्स के बारे में। एक माउंटेन होते हैं जो धरती पर होते हैं, दूसरे माउंटेन्स होते हैं जिनका निचला पोर्शन जो है वो पानी के अंदर होता है, specifically in a sea or an ocean. Okay, so नाम क्या है, Afanasy Nikitin sea mountain, which is in the central Indian Ocean, east of the Maldives, about thirteen fifty kilometers from the Indian coast, formed in nineteen ninety-four. Oh, sorry, okay. So ये ध्यान रखना है हमें कहां से कहां तक है, तो एक बारी लोकेशन देख लेते हैं हम अपने जो है इस माउंटेन की। So if you can see this is India, thirteen fifty kilometers, this is Sri Lanka, one thousand fifty kilometers. Okay, एकदम थोड़ा सा डायगोनली जाएंगे हम, थोड़ा सा टिल्ट होकर। सो ये रहा हमारा अफनेसी निकिटिन माउंटेन, इस जिसके थोड़े से लेफ्ट साइड पर अगर हम देखेंगे यहां से, ओके, या ईस्ट ऑफ मालदीव्स जो है ये पड़ रहा है। सो यहां पर मौजूद है मालदीव्स। ठीक, अब प्रॉब्लम क्या आ जा रही है? प्रॉब्लम आ जा रही है with regard to the International Convention on the Laws of the Sea. According to that twenty four nautical miles तो हमारी जो है मैरीटाइम बाउंड्री होती है, उसके अलावा दो सौ नॉटिकल माइल्स तक हम जो है स्पेशल इकोनॉमिक जोन भी उसको क्लेम कर सकते हैं। ओके, लेकिन अब यहां पर देखा जाए तो कहीं पर भी एक ई ई जेड का प्रॉब्लम नहीं आ रहा है। हाँ, प्रॉब्लम जो है आ रही है दो लोगों के क्लेम की, एक हमारा, दूसरा श्रीलंका का। दो हज़ार दस से ये क्लेम चल रहा है, लेकिन कभी भी इस पर कोई भी ऑफिशियल एक्शन अभी तक इंटरनेशनल सीबेड अथॉरिटी ने नहीं लिया है। ध्यान रखना, दो हज़ार दस से चला रहा है, but so far till yet no no, uh, no kind of or any kind of the action has been taken by the I S A. Okay, so as we can see into the further points, okay, nineteen ninety-four में बनता है I S A एक कन्वेंशन के थ्रू। कन्वेंशन का नाम होता है United Nations Convention on the Laws of the Sea, right? What is it for? Just for one reason, to regulate economic activity on the seabed. Okay, so location अब आपको पता चल गई है कहां पर है एग्जैक्टली। हमारे डायगोनल श्रीलंका से नब्बे डिग्री ऑलमोस्ट पड़ रहा है, या पचासी, साठ, छियासी डिग्री हम कह सकते हैं इसको, और एकदम यहां से साठ डिग्री पर जाएगा क्या, Maldives. Okay, so this is what we need to understand. So the point here is, but evaluating India's application, I S A found that F N C Nikitin Seamount lies entirely within an area claimed by another country.
Obviously Sri Lanka. Okay, so इसके ऊपर जो है काफी बवाल चल रहा है, लेकिन ध्यान रखना है अभी तक ये वाला जो सी माउंट है, ये वाला जो सी माउंटेन है, क्या नाम है, नाम ध्यान रखना, अफनेसी निकिटिन सी माउंट। इस पर ऑफिशियल क्लेम अभी तक किसी को नहीं दिया गया है। श्रीलंका ने क्या क्लेम कर रखा है यहां पर? Usually a country's continental shelf, it extends up to two hundred nautical miles, that is up to three hundred seventy kilometers precisely, marking an exclusive economic zone. ये जो होता है, देखो ध्यान रखना, twenty-four nautical miles होते हैं हमारे एग्जैक्ट मैरीटाइम बाउंड्री। twenty-four nautical miles से जब हम आगे चलते हैं up to two hundred nautical miles, that is up to three seventy kilometers, ये होता है हमारा E E Z, that is exclusive economic zone. इसका मतलब ये नहीं है कि ये टेरिटरी आपकी है, इसका मतलब ये है कि यहां पर आपके पास एब्सोल्यूट अथॉरिटी है for the extraction of any kind of natural resources. You just have the authority there, you can not claim it as your area. यानी कि अगर इस एरिया से कोई भी दूसरी कंट्री की कोई भी शिप, ओके, अगर वो गुजर रही है तो आप ये नहीं बोल सकते कि आपके टेरिटरी में आई है। आपके ट्वेंटी नॉटिकल ये ट्वेंटी फोर नॉटिकल माइल्स तक अगर कोई है तो आप क्लेम कर सकते हैं। ओके, ट्वेल्व ट्वेंटी फोर नहीं, sorry, it is twelve nautical miles. Okay, ध्यान रखना, ट्वेंटी फोर बोल रहा था मैं, ट्वेल्व नॉटिकल माइल्स तक अगर कोई है तो आप उसको क्लेम कर सकते हैं, लेकिन ट्वेल्व नॉटिकल माइल्स से ऊपर आप क्लेम नहीं कर सकते। उसके ऊपर क्या हो रहा है? उसके ऊपर हो रहा है E E Z, exclusive economic zone. तो वहां पर आपका कोई ऑफिशियल, उस पर आपका कोई कब्जा नहीं है। वहां पर सिर्फ और सिर्फ United Nations Convention on the Laws of the Seas के तहत आप वहां पर एक्सट्रैक्ट कर सकते हैं नेचुरल रिसोर्सेज को। ठीक, इतनी अथॉरिटी आपको। अगर वहां से कोई दूसरी कंट्री की शिप या कुछ भी पास हो रहा है तो आप उसको रोक नहीं सकते कि ये आपका एरिया है, right? Okay, so this is what we need to understand. Further, as we can see, coastal nations can appeal to something that is known as C L C S, that is Commission on the Limits of the Continental Shelf. Okay, arguing that outer limits of their continental shelves extend beyond two hundred nautical miles. ठीक है, अगर कोई एक कंट्री है जो C L C S में जाकर ये क्लेम करती है कि भाई ऐसा है कि हमारा जो आउटर शेल्फ है, मतलब जो आउटर एरियाज हैं हमारे, वो हमारे दो सौ नॉटिकल माइल्स के अंडर आ रहे हैं, तब उसको उसके ऊपर जो है यूनाइटेड नेशंस का जो कन्वेंशन है और उसका जो एक ऑर्गन है जिस C L C S के नाम का, वो क्लेम करेगा कि अच्छा ठीक है रुको, let me सी। लेकिन श्रीलंका के साथ और मालदीव्स के साथ यहां पर ऐसा कोई भी स्कोप अवेलेबल नहीं है। ठीक, तो जबरदस्ती का क्लेम करने के लिए ये लोग जो है परेशान है यहां पर। तो ध्यान देने वाली ये बात है ना, स्पेसिफिकली जो फैक्ट है अफनेसी निकिटिन माउंटेन या सी माउंट के थ्रू, उस पर अभी तक किसी का ऑफिशियल क्लेम नहीं है। वहां पर cobalt मौजूद है और वो cobalt हमें किसी भी हालत में चाहिए। ठीक है, क्यों चाहिए? Because obviously हमारे भी अपने कुछ कमिटमेंट्स हैं। क्योटो प्रोटोकॉल की ध्यान बात करें, कॉप फिफ्टीन, कॉप ट्वेंटी थ्री की बात करें, जेनेवा कन्वेंशन की बात करें, रियो डी जेनेरियो कन्वेंशन की बात करें, हम या किसी भी एक इंटरनेशनल कन्वेंशन की बात कर लें जो इशारा करता है हमारे उस जो है कमिटमेंट की, जहां पर हमने बोल रखा है कि ऐसा है कि हम पोल्यूशन कम करेंगे।
और उस पोल्यूशन को कम करने के लिए हमने इंडिया में निकाला है हमारी वो व्हीकल्स जो सी एन जी पर चल रही हैं, ओके, या सी एन जी पर नहीं चल रही हैं अगर, तो हमने अब एक नया निकाल लिया है वो व्हीकल्स जो पूरी की पूरी इलेक्ट्रिसिटी पर चल रही हैं, ठीक। अब इलेक्ट्रिसिटी पर चलाने के लिए हमने इस पे एक स्कीम भी लेकर आए हैं, FAME, okay, FAME that is faster adoption of the electric vehicles. हम इसको लेकर आए हैं फेम, फेम टू, ये दो स्कीम्स हम जो है चला रहे हैं अपने पास। हमने बोल भी रखा है कि बाय टू थाउजेंड थर्टी हमारी जो सड़कें हैं उस पर जितनी भी फोर व्हीलर्स और टू व्हीलर्स होंगी, ओके, वो सारी की सारी हम कोशिश कर रहे हैं कि वो इलेक्ट्रिक व्हीकल्स हो जाएं, ओके, बाय टू थाउजेंड थर्टी। और बाय टू थाउजेंड सेवेंटी उसी क्योटो प्रोटोकॉल के अंदर, ठीक है, उसी जो है कॉप फिफ्टीन और कॉप ट्वेंटी थ्री एग्रीमेंट के अंदर हमने ये भी बोला है कि दो हज़ार सत्तर तक हम नेट जीरो कंट्री बन जाएंगे। नेट जीरो कंट्री मतलब हमारा जो कार्बन एमिशन है वो शून्य, नील बटा सन्नाटा, जीरो हो जाएगा। अब उसको ध्यान में रखते हुए ऑब्वियसली हमें क्या करना है, हमें हमारा पोल्यूशन कम करना है। और हमारा पोल्यूशन कैसे कम होगा? जब हमारा जो है कार्बन एमिशन है वो कम होगा। कार्बन एमिशन कैसे कम होगा? ऑब्वियसली जब हमारी जो व्हीकल्स हैं वो इलेक्ट्रिक हो जाएंगी। अब वो जो इलेक्ट्रिक व्हीकल्स हैं उनमें क्या लगेगी? ऑब्वियसली इलेक्ट्रिक बैटरी। और वो बैटरी किससे बन रही है? वो बन रही है लिथियम और cobalt से। और cobalt स्पेसिफिकली कहां मिल रहा है? यस, ओडिशा में भी मिल रहा है, नागालैंड में भी मिल रहा है इंडिया के अंदर, लेकिन उतना क्वांटिटी में नहीं मिल रहा है। तो ऑब्वियसली एक्सेस क्वांटिटी भी हमें चाहिए। एक सौ बयालीस करोड़, तिरालीस करोड़, एक सौ तैंतालीस करोड़ की पॉपुलेशन हो चुके हैं हम, right? Crores and crores of cars they are running on the streets of India, okay, on the highways, on the road networks of our country, right? So for that we need excess amount of the raw material of the particular elements through which we can make up the electric vehicles and its batteries. And for that sake we are approaching that spot of Nesi Nikitin Seamount. That's the only reason we are going ahead with. And there is also an interesting reason. We also need to counter the Chinese misadventures in the Indian Ocean region. हम आपको absolute authority यहां नहीं लेने देंगे, ये ध्यान रखिएगा। ये नहीं कि हमारी कोई रेस है आपसे, हमें कोई दुश्मनी, हमारी कोई दुश्मनी है आपसे, थोड़ी सी है, नाइनटीन सिक्सटी टू से चली आ रही है, लेकिन उसको हम साइड में भी रख देते हैं। इसलिए नहीं कि कोई दुश्मनी है आपसे हमारी, इसलिए नहीं क्योंकि आप इंसान घटिया हैं मिस्टर शी जिनपिंग, बस इसलिए क्योंकि हमें हमारी इंटरनल सिक्योरिटी, हमें हमारी सॉवरेनिटी को बनाए रखना है, ठीक है। आप वहां पर लोगों को मारिए, असली डिक्टेटर तो वो है लेकिन उसको कोई कुछ नहीं बोलता, ठीक है। कुछ हैं है ना, जर्मनी में बैठकर ध्रुव तारा नाम के लोग हैं, ठीक है, जो इंडिया के अंदर इंडियन प्राइम मिनिस्टर को डिक्टेटर बोलने के लिए तैयार हैं, ठीक है। अब वो है नहीं है वो बात की बात है, वो जाने दो, ठीक है। लेकिन उधर जो एक्चुअल डिक्टेटर है उसको डिक्टेटर बोलने में तो भाई ऐसा है कि वो तो घर में घुस के मार देगा फिर, ठीक है। तो होता है, सबको अपनी जान प्यारी है, जान है तो जहान है, कोई बात नहीं, जाने दो, right. So coming to the point here, हमें china से ये नहीं कि हमें उसकी इकोनॉमी गिरानी है, भाई तुम भी बढ़ो हम भी बढ़े, ठीक है, सबका साथ सबका विकास हम तो बोलते ही आ रहे हैं, हम तो हर हाथ शक्ति हर हाथ तरक्की के भी बात बोलते आ रहे हैं, लेकिन आपके पास ये वाला सिस्टम नहीं है ना, आप बन जाते हैं बिल्ली, राइट, कि अपना तो खाएंगे ही खाएंगे, तुम्हारा भी मार के जो है छीन कर खा जाएंगे, राइट। तो ऑब्वियसली अब बिल्ली को मारने के लिए रॉयल बंगाल टाइगर को तो आना ही पड़ेगा, राइट। आप कितना भी ड्रैगन अपने आप को कह लें, तो china से हम यहाँ पे कोई दुश्मनी नहीं निकाल रहे। तो अब china तो यही सोच रहा होगा, लेकिन रियलिटी यही है कि हमें हमारा एक कॉन्सेप्ट चाहिए, वो बरकरार रहना, वो बरकरार चाहिए हमें, जो हमारा कॉन्स्टिट्यूशन भी कहता है, जो हमारे लोगों को भी चाहिए और जो हमारी सरकार कर भी रही है। और वो क्या है? Maintaining the internal security as well as sovereignty of our country. So that's why we are concerned, or else we have nothing to deal with, right? So moving forward with the next of the points, as you can see, cobalt is what? A silvery white metal. तो अगर आप इसका कलर ध्यान रखोगे तो क्या है cobalt का colour? It's a silvery white metal. Okay, इसका इस्तेमाल किया जा रहा है इलेक्ट्रिक बैटरीज वगैरह बनाने में। हमारे पास अगर हम बात करें इंडिया में कहां कहां पर कौन कौन से लोकेशंस हैं, तो ओडिशा एक लोकेशन है हमारे पास, उसके अलावा झारखंड एक लोकेशन है और नागालैंड एक लोकेशन है जहां पर cobalt मिलता है अच्छी खासी क्वांटिटी में, ठीक है। बस, लेकिन वो अच्छी खासी क्वांटिटी भी इतनी अच्छी खासी क्वांटिटी नहीं है कि जो crores and crores of vehicles हैं उनको इलेक्ट्रिक व्हीकल बनाकर जो है उनकी बैटरीज में cobalt लगा सके। तो हमें अपनी सी जो है माउंटेन है, अपने सी निकेटिन माउंटेन जो है या सी माउंट है, उसकी जरूरत है। Okay, so as what I can see in next point, three fourth of the world cobalt, okay, is manufactured in the Democratic Republic of Congo. Okay, three fourth, okay, क्या लिख रहा है यहाँ पे? थ्री फोर्थ, ओके, कहां से आ रहा है? Democratic Republic of Congo. Okay, so as you can see these are the points that you need to remember everyone. Okay, ध्यान रखना इस बात का कि किस कौन कौन से पॉइंट्स हैं जो आपको दिमाग में रखना बहुत बहुत जरूरी है। ओके, तो सबसे पहला है कि एक ऑर्गेनाइजेशन है जिसका नाम है I S A, International Seabed Authority. दूसरा, ये इंटरनेशनल सीबेड अथॉरिटी कब बनता है? ये बनता है नाइनटीन नाइंटी फोर में, under which convention? Under the convention of the seas of law या laws of the seas, sorry, United Nations Convention on the laws of the sea. फिर उसके अलावा क्या पॉइंट है कि इस वक्त न्यूज में क्या आया है? अफनेसी निकोटिन सी माउंट। ओके, वो क्या है? सी माउंट है। तो सी माउंट क्या होता है, अब आप ये मुझे कमेंट बॉक्स के अंदर बताएंगे। फिर उसके अलावा हम यहां पर किसको टैकल कर रहे हैं? china को, ठीक। दूसरा मुद्दा क्या आता है? cobalt का। cobalt क्या होता है? सिल्वरी व्हाइट, थोड़ा सा सिल्वर और व्हाइट कलर का मिक्सचर है। It's a metal, okay, through which along with lithium we can make the electric batteries for the electric vehicles. Okay, उसके अलावा दूसरी चीज यहां पर क्या ध्यान में रखनी है हमें? हमारा टेरिटोरियल लिमिट। तो ट्वेल्व नॉटिकल माइल्स हमारी एग्जैक्ट बाउंड्री है, टू हंड्रेड नॉटिकल माइल्स हमारा that is three seventy kilometres हमारा ई ई जेड है, यानी कि एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन। उसके अलावा शी भाई साहब की अगर हम बात करेंगे, शी भैया हमारे जिनपिंग china वाले, तो इनको भी टैकल करना हमें बहुत जरूरी है, because obviously we can not let any country go ahead with any kind of a compromise with the Indian sovereignty as well as the Indian safety and security, internal security as well, right everyone. So ये बातें ध्यान में रखना है हमें। और जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज है वो ध्यान रखना है कि this is the month of June and what Unacademy is gifting you, it is gifting you the June optional carnival.
Right? So P S I R, PubAd, history, geography, whatever your optional is, उसके जो बेस्ट एजुकेटर्स हैं वो मौजूद हैं अनअकैडमी प्लस पोर्टल पर। सो गाइस ध्यान रखना, एक बात हमेशा कही जाती है ना कि in order to win the greatest battle you need the greatest weapon. ये बात मैं हमेशा अपने हर सेशन में ऑलमोस्ट कहता हूं। And U P S C C S E is the greatest war of your life. इससे बड़ी जंग दुनिया में आपके लिए दूसरी कोई नहीं होगी। In fact after selection also, ये जो जंग है इससे बड़ी जंग आप नहीं लड़ेंगे, ये हमेशा ध्यान रखना। और ये सबसे बड़ी जंग है आपके लिए, और इस जंग को जीतने के लिए आपको सिर्फ एक चीज रखना है, वो है सबसे बेहतरीन हथियार, सबसे बेहतरीन वेपन। और ये रहे वो नाम जो सबसे बेहतरीन वेपन है उस जंग के लिए जिसको आपको जीतना है, right? So guys please make sure that you have taken up the plus subscription, because that's the portal, that's the platform you need. That's, you know, your flight as well from your home directly to Queen of Hills, that is Labasana, right? Uttarakhand Mussoorie के अंदर मौजूद खूबसूरत शहर हमारा जो मसूरी है, ओके, उसके अंदर एक और खूबसूरत लोकेशन है, I guess उससे खूबसूरत लोकेशन धरती पर दूसरी नहीं है कोई, नाम है लबासना, राइट? तो अगर एल बी एस पहुंचना है, लबासना पहुंचना है, राइट, तो ऑब्वियसली इस जंग को जीतना होगा। और कैसे जीतेंगे? इन बेहतरीन फैकल्टीज के साथ, राइट एवरीवन? सो ध्यान रखना, एक बार आप आपके पास आपका प्लस सब्सक्रिप्शन है या आइकॉनिक सब्सक्रिप्शन है तो उस पर आपको क्या मिल जाता है, ध्यान रखना, quick revision module, <clears throat> answer evaluation, interview guidance, then daily answer writing practice, live mentorship program, twenty G S P D F, okay, books आपको जो मिल रही है, फिजिकल कॉपी तो मिल ही रही है, साथ ही साथ आपको पीडीएफ भी मिल जा रहा है। तो hard hard copy, soft study, जैसा आप करना चाहते हैं आप कर सकते हैं। फर्दर डाउट सेशन है आपके पास, कोई भी सेशन तभी एंड होता है जब आपके सारे डाउट्स एंड हो जाते हैं, राइट? तो डाउट खत्म हुए बिना सेशन एंड नहीं होता, इधर ध्यान रखना। फिर डेली कंटेंट आपको मिल रहा है करंट अफेयर्स के साथ, एब्सोल्यूट अपडेटेड पैटर्न है ये पूरा। And last but not the least, you also get the practice questions. The more and more you bleed in the practice, remember, the less and less, okay, you uh, sorry, the more and more you sweat in the practice, the less and less you bleed in the battle zone. तो ध्यान रखना, यहां जितना पसीना बहा लोगे ना, उधर उतना ही आपको आसानी होगी। ओके एवरीवन, सो प्लीज ध्यान रखना इन सभी बातों को, because ये रहे वो नाम और वो चेहरे, और इनसे बेस्ट I guess नहीं है कोई। For economics we have got Mrinal Patel sir, for polity and governance we have got Siddharth Arora sir, for geography we have got Sudarshan Gurjar sir, Prateek Naik sir है हमारे पास, ओके मधुकर कोटवे सर हैं सी सैट के लिए। तो अब आप जानते हैं ये वो नाम है जिनको आगे जस्टिफाई करने की कहीं कभी कोई जरूरत नहीं होती है। अगर बैचेस की बात करेंगे आप तो लक्ष्य बैच है हमारे पास हिंदी मीडियम में, अचीवर्स बैच है इंग्लिश मीडियम में, और मंजिल बैच है इंग्लिश और हिंदी मिक्स, जो कि हम जिसको कहते हैं English batch. Okay everyone, so quickly grab the opportunity, do not let this go hand go away from your hand. Okay, so I will see you all soon on the plus and see you all soon in the very next session as well. Till then, bye bye, take care, see you soon again. Jai Hind.